देश में अगर किसी से पूछा जाए कि क्या आप किसी फुटबॉलर को जानते हैं तो सबकी जुबां पर सबसे पहले Sunil Chhetri का नाम ही आएगा। वांगचुक भूटिया के बाद भारतीय फुटबॉल की बैटम थामने वाले छेत्री की कप्तानी में भारतीय टीम कई उपलब्धियों के शिखर पर पहुँची, जिसमें वर्ल्ड रैंकिंग में टॉप हंड्रेड में शामिल होना भी है। अंतर्राष्ट्रीय गोल के मामले में वो दुनिया के चौथे खिलाड़ी हैं, जबकि सक्रिय खिलाड़ी में उनसे आगे पुर्तगाल के क्रिस्टियानो रोनाल्डो, अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी हैं और Sunil Chhetri के इंटरनेशनल चौरानवे गोल हो चुके हैं। इनके बचपन की बात करें तो Sunil Chhetri का जन्म 3 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी को तत्कालीन आंध्र प्रदेश के सिकंदराबाद में के वी छेत्री और सुशीला छेत्री के घर पे हुआ था। इनके पिता आर्मी की इंजीनियरिंग शाखा में थे। इनके पिता फुटबॉल खिलाड़ी थे और सेना की फुटबॉल टीम के लिए खेलते, जबकि इनकी मां नेपाल की महिला राष्ट्रीय टीम की फुटबॉल खेल चुकी थी। छेत्री के पांच मामा थे, वे भी सभी फुटबॉलर थे। छेत्री ही भले आज देश के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर हो, लेकिन बचपन में वे क्रिकेटर बनना चाहते थे। हालांकि परिवार की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होने के कारण पिता ने महंगी क्रिकेट किट दिलाने से मना कर दिया, इसलिए उन्होंने फुटबॉल खेलना शुरू कर दिया। दिल्ली के धौला कुआं स्थित आर्मी पब्लिक स्कूल्स के पढ़ाई के दौरान माइलो टूर्नामेंट प्रतियोगिता शुरू हुई, जो इन्होंने लगातार तीन साल जीती। 2001 में दिल्ली के स्थानीय क्लब में इन्होंने अपने करियर शुरू किया और 2002 में मात्र 17 साल की उम्र में मोहन बागान के साथ प्रोफेशनल करियर की शुरुआत की थी। 2005 में पाकिस्तान के खिलाफ राष्ट्रीय टीम के लिए उन्होंने डेब्यू किया था। इनका पहला अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट 2007 में था, जो इसके जो कि भारत और कंबोडिया के बीच में था। इसके बाद इन्होंने कई टूर्नामेंट लगातार जीतती रही। यह पहले ऐसे खिलाड़ी हैं जो सात बार ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के प्लेयर ऑफ द ईयर रह चुके हैं। इसके बाद इन्होंने 2011 में अर्जुन अवार्ड प्राप्त किया, 2019 में इन्होंने पद्मश्री प्राप्त किया और 2021 में खेल रत्न प्राप्त करने वाले ये एकमात्र भारतीय फुटबॉलर हैं। इन्होंने अपने कोच की बेटी सोनम भट्टाचार्य से शादी की है। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।